Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे फिफ्थ April के important current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड, इस video का PDF आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और हाँ, मैं आशा करती हूँ कि आप सभी को इन वीडियो से काफ़ी मदद मिल रही होगी आपके exams में, क्योंकि इस टाइम काफ़ी एग्ज़ाम चल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, current affairs का पोर्शन आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियोज़ को आप लोग ज़रूर देखिएगा और जो रिविज़न वीडियोज़ होती हैं ना, उन वीडियो से आप लोग अपना रिविज़न ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस क्लास को एक मोटिवेशन कोट से। If you want results then work like you want them. ठीक है, अगर आप रिजल्ट चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका चाहे कोई एग्ज़ाम हो क्लियर हो जाए, आपने कोई अपना एक एम रखा हो, एक टारगेट सेट किया, वो कंप्लीट हो जाए, तो आपको उसके लिए वर्क भी उसी तरीके से करना होगा। ऐसा नहीं कि हम सिर्फ सोचते रहें, हम सिर्फ ख्वाहिशें रखें लेकिन उसके ऊपर वर्क ना करें और वो पूरी हो जाए, ऐसा कभी नहीं हो सकता है। तो आपको उसके ऊपर उतनी ही मेहनत करनी होगी जितना आप रिज़ल्ट चाहते हैं। तो बिल्कुल अभी उठें और अभी मेहनत करनी शुरू करें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज फिफ्थ April को सेलिब्रेट होता है नेशनल मैरीटाइम डे। देखिए, नेशनल मैरीटाइम डे इसकी शुरुआत हुई थी इंडिया में, ये सेलिब्रेट होता है फिफ्थ April को। 1964 को पहली बार ये सेलिब्रेट किया गया था। आप थीम देख सकते हैं, sustainable shipping beyond Covid nineteen. National maritime day एक तरीके से रिकग्नाइज करता है कि जो सी फेयर्स हैं, यानी जो ऐसे लोग हैं जो कि नाविक हैं या उन ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए हैं, जो भी वो सर्विस देते हैं उसी को ही मान्यता देता है या उसी को ही ये रिकग्नाइज़ करता है। समझ गए फ्रेंड्स आप लोग कि क्यों मनाते हैं? तो इसे ध्यान रखिएगा कि इंडिया में national maritime day fifth of April को सेलिब्रेट किया जाता है। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चंस का सिलसिला। पहला क्वेश्चन है हमारा, Viktor Orban won a fourth consecutive and fifth overall term as a prime minister of which country? तो फ्रेंड्स देखिए, जो विक्टर ऑर्बन है ना, ये किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने ये लगातार तो चौथी बार रही हैं और टोटल ये पांचवी बार यहाँ पर, यहाँ का यहाँ के प्रधानमंत्री बनी है। तो कंट्री का नाम कौन सा हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हंगेरी, हंगरी। तो हंगरी के अभी ये प्राइम मिनिस्टर जो है वो इलेक्ट हुए हैं। He has been serving as a prime minister since 2010, 2010 से ये काम कर रही हैं और इससे पहले भी ये 1998 से लेके 2002 तक इस पद पर रहे। तो ओवरऑल इनका पांचवा टर्म है, लेकिन लगातार अगर हम बात करते हैं तो चौथी बार ये यहाँ के प्राइम मिनिस्टर पद के लिए अपॉइंट किए गए हैं। अभी देखिए काफ़ी सारे प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट भी अपॉइंट हुए हैं, तो वो सभी आपको ध्यान रखनी है क्योंकि इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। अभी हाल ही में देखिए माल्टा के सेकेंड टर्म के लिए प्राइम मिनिस्टर कौन बने? रॉबर्ट अबेला। सरदार वर्दी मुखामेदोव ये तुर्कमेनिस्तान के प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए।
नेक्स्ट देखिए कैटलिन नोवाक, ये हंगरी की पहली फीमेल प्रेसिडेंट अपॉइंट हुई हैं। तो दोनों ध्यान रखो, प्राइम मिनिस्टर कौन? विक्टर ऑर्बन, ये अगेन यहाँ बनी है, और पहली यहाँ की फीमेल प्रेसिडेंट बनी है कैटलिन नोवाक। जर्मनी में फ्रैंक वॉल्टर स्टेनमियर ये अपने दूसरे टर्म के लिए प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए। एंटोनियो कोस्टा ये पोर्तुगल के री इलेक्ट यानी दोबारा से यहाँ के प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किए गए हैं। तो फ्रेंड हाल फिलहाल के देखिए जितने भी प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट से रिलेटेड अपॉइंटमेंट है ना, वो सभी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है देखिए, who launch the website temple 360 in April 2022। ये एक वेबसाइट है जिसका नाम है टेम्पल 360 और इस वेबसाइट को किसने लॉन्च किया है? Right answer is Meenakshi Lekhi. देखिए मीनाक्षी लेखी की बात करते हैं तो ये मिनिस्टर है state for culture and external affair की मिनिस्टर हैं ये, स्टेट मिनिस्टर, और इन्होंने इस वेबसाइट को लॉन्च किया है। अब ये जो वेबसाइट लॉन्च की गई है देखिए, इसे न्यू दिल्ली के I G N C A amphitheatre Indira Gandhi national centre of arts में इसको वहाँ पर इसे लॉन्च किया गया। अब इसका क्या मतलब है? देखिए टेम्पल 360 एक वेबसाइट है जहाँ पर one can visit a temple of their choice. कोई भी व्यक्ति भारत में कभी भी कहीं से भी अपनी पसंद के मंदिर में जा सकता है, यानी आप ऑनलाइन देख सकते हो वो सारी चीज़ें। आप कहीं भी बैठे हो, आपको भारत में किसी भी टेम्पल पे विज़िट करना है, आप अपनी चॉइस से उसको इस वेबसाइट के थ्रू देख सकते हो। ये क्या कर सकता है ऑल्सो देखिए, ये परफॉर्म करेगा ई आरती, मतलब एक भक्त जो है, जो डिवोटी है, उनको ई आरती और अदर जो सर्विसेज है उसको करने की भी अनुमति देता है। It means ये है कि भाई देखो आप वहाँ नहीं जा सकते, मीन्स आपको किसी टेम्पल को विज़िट करने का मन है लेकिन आप वहाँ जाके उसे विज़िट नहीं कर सकते, तो आप उस वेबसाइट पे उसको विज़िट कर सकते हो जहाँ पर भी वो टेम्पल होगा, कितनी भी दूर हो, क्योंकि ऑनलाइन तो सब पॉसिबल है। तो यही है टेम्पल 360 वेबसाइट। अब देखिए कुछ और इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हम रिवाइज़ करते हैं। अनुराग सिंह, जो अनुराग ठाकुर हैं, जो कि स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं भारत के, उन्होंने logo mascot jersey anthem release किया खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का। साथ ही में थावरचंद गहलोत का नाम भी ध्यान रखिएगा इसमें। इसके अलावा देखिए एन बी रमना जो कि हमारे भारत के चीफ जस्टिस हैं, इन्होंने एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया जिसका नाम है फास्टर। पीयूष गोयल ने इनॉग्रेट किया Indian jewellery exposition centre building, कहाँ पर? दुबई में। स्मृति ईरानी जी के द्वारा भारत भाग्य विधाता जो कि एक मेगा रेड फोर्ट फेस्टिवल है, इसे इनॉग्रेट किया गया। तो फ्रेंड्स मैं साथ ही साथ आपको पुराने current affairs भी रिवाइज कराती चलती हूँ, क्योंकि कहीं से भी तो क्वेश्चन बन सकता है, हम पुराने current affairs भूल न जाए, इसके लिए रिविज़न बहुत ज़रूरी है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, Eugene Parker was an dash astrophysicist who passed away in recently. देखिए कौन से देश के एक एस्ट्रोफिजिस्ट यानी खगोल भौतिकीविद थे जिनका हाल ही में निधन हुआ? सही आंसर हो जाएगा देखिए यहाँ पे अमेरिकन। ठीक है, तो अमेरिकन एस्ट्रोफिजिस्ट थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। 2018 में देखिए जो नासा का पार्कर सोलर प्रोब है, इसके नाम के एक अंतरिक्ष यान के प्रक्षेपण को जब इसका एक तरीके से स्पेसक्राफ्ट बियरिंग हुआ तो उसको देखने वाले ये पहले व्यक्ति बने थे और इनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। कुछ और फेमस पर्सनालिटीज़ की बात करें देखिए, जैसे कि जेफ डार्लिंग। जेफ डार्लिंग जो है ऑस्ट्रेलियन सिनेमेटोग्राफर है और डायरेक्टर थे, इनका निधन हुआ। Belgian footballer Miguel van Damme, इनका भी हाल ही में निधन हुआ है at the age of 28, काफ़ी अर्ली एज इनका निधन हो गया, तो इनका नाम ध्यान रखिएगा। पी जे ओ रूक जो कि American journalist, political satirist and best selling author थे, इनका निधन हुआ। इसके अलावा देखिए बप्पी लहरी जी जो कि सिंगल सिंगर म्यूजिक डायरेक्टर थे, इनका भी निधन हुआ है हाल ही में। तो आप लोगों से ना कई बार ऐसा होगा कि आपको नाम दे देंगे, उनका फील्ड पूछ लेंगे कि कौन से फील्ड से ये बिलोंग करते हैं, उन्होंने कोई फेमस अवार्ड जीता होगा तो उसका ईयर पूछ लेंगे। इस तरीके से आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को एग्जाम में मिलेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, which state government launched crop insurance portal of Mukhyamantri Bagwani Bima Yojana. तो इस आ, कौन से राज्य की सरकार ने ये फसल बीमा पोर्टल जो है इसे लॉन्च किया है? सही आंसर हो जाएगा देखिए यहाँ पे हरियाणा। हरियाणा की सरकार के द्वारा इस पोर्टल को लॉन्च किया गया। अब इसके तहत क्या होगा देखिए, कई बार आपने ऐसे देखा होगा कि वेदर कंडीशन ऐसी हो जाती है या कोई ऐसी प्राकृतिक आपदा आ जाती है जिसके कारण जो है फार्मर्स की जो फसल है वो ख़राब हो जाती है। तो उन्हीं फसलों को जो नुकसान होता है उसी की भरपाई के लिए एक तरीके से कंपनसेशन कंपनसेटेड है, कंपनसेशन उनको दिया जाएगा। जो भी उनकी फसल ख़राब हो गई है उसी के लिए ही ये बीमा पोर्टल है। इस स्कीम के तहत देखिए टोटल 21 क्रॉप्स को कवर किया गया, जिसमें 14 वेजिटेबल क्रॉप्स हैं, 2 स्पाइसेस हैं और 5 फ्रूट्स क्रॉप है जिनको इस स्कीम में कवर किया गया। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स हरियाणा की। तो कैपिटल है हरियाणा की चंडीगढ़, सीएम है मनोहर लाल खट्टर और यहाँ पे गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय। हरियाणा से बात करें तो देखिए पहला जो virtual smart grid knowledge centre है ना वो इनॉग्रेट हुआ है हरियाणा के मानेसर में। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर के द्वारा सुषमा स्वराज अवार्ड्स की अनाउंसमेंट करी गई वुमेंस के लिए और हरियाणा की गवर्नमेंट ने ही मातृशक्ति उद्यमिता स्कीम को भी शुरू किया। तो ये इम्पॉर्टेंट हमारे current affairs से हरियाणा स्टेट से।
अगला हमारा क्वेश्चन है, देखिए which state has been ranked first among states with the lowest unemployment rate in the country. मतलब सबसे कम बेरोजगारी दर वाले राज्यों में किस राज्य को प्रथम स्थान दिया गया कि वहाँ पे जो अनएम्प्लॉयमेंट है ना, या आपके लिए जो भी बेरोज कम लोएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट है उसमें ये पहले स्थान पर रहा है, तो राज्य का नाम हो जाएगा छत्तीसगढ़। ठीक है फ्रेंड, छत्तीसगढ़ को इसमें पहली रैंक मिली है। अब ये जो लेटेस्ट डेटा है ना, इसको रिलीज़ किया गया centre for monitoring Indian economy के द्वारा, जहां पर बताया गया कि छत्तीसगढ़ में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो है 0.6%, जो कि अभी तक का सबसे कम है। अगर हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं तो हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो है हरियाणा स्टेट में, और उसके बाद आता है राजस्थान। तो एक तो आप लोएस्ट वाला ध्यान रख लो छत्तीसगढ़, और एक हाईएस्ट वाला ध्यान रख लीजिए हरियाणा। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात आती है देखिए यहाँ पे छत्तीसगढ़ की, तो सीएम यहाँ पे भूपेश बघेल और अनुसुईया उइके यहाँ की गवर्नर हैं। अब छत्तीसगढ़ से मैं आपको कुछ न्यूज़ रिवाइज कराती हूँ जो थोड़ी पुरानी न्यूज़ है। देखिए छत्तीसगढ़ ने ऑब्जर्व किया था second national tribal dance festival, कहाँ पे? रायपुर साइंस कॉलेज के ग्राउंड में। छत्तीसगढ़ की गवर्नमेंट के द्वारा एक स्कीम शुरू करी गई जिसका नाम है Shri Dhanvantari generic medical store scheme. इसका उद्देश्य ये था कि जो जेनरिक मेडिसिन है ना उनको लो कॉस्ट पर प्रोवाइड करना। छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर के द्वारा मिलेट मिशन शुरू किया गया था, जहां पर जो माइनर जो सीरियल क्रॉप्स है ना उनके प्रॉपर रेट्स जो है फार्मर्स को प्रोवाइड किए जाएंगे। तो ये कुछ स्कीम्स हैं, कुछ आ, आपकी न्यूज़ है जो कि छत्तीसगढ़ से रिलेटेड है। अगला हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए, Mahila Money Transcorp and which of the following have team up to launch Mahila Money prepaid card. मतलब एक तो हो गया देखिए महिला मनी, सेकंड है ट्रांसकॉर्प, और तीसरा कौन सा है जिसने मिलकर महिला मनी प्रीपेड कार्ड को लॉन्च किया है, तो थर्ड यहाँ पर हो जाएगा वीज़ा। ठीक है, तीनों ध्यान रखिएगा आप लोग। देखो यहाँ पे दिख रखा होगा आपको महिला मनी हो गया, ये हो गया आपका ट्रांसकॉर्प, और यहाँ पे हो गया वीज़ा। तो इन तीनों ने मिलकर इस कार्ड को लॉन्च किया है। अब इस कार्ड से होगा क्या, तो जितनी भी वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं ना, आ, उनको एक तरीके से वो अपने जो डिजिटली पेमेंट, जो पेमेंट डिजिटली करती है ना अपने बिजनेस के लिए, उसमें उनको काफ़ी ईजी होगा, काफ़ी आसानी होगी और अपनी वर्किंग कैपिटल को बूस्टअप करने में भी उनको मदद मिलेगी। इस कार्ड से उनको डायरेक्टली लोन भी प्रोवाइड हो जाएगा। तो ये सारी फैसिलिटी जो है इस कार्ड में प्रोवाइड की जाएंगी। अगला क्वेश्चन है हमारा, which of the following bank will launch the smart hub Vyapar programme and auto first app.
कौन से बैंक ने इन्हें लॉन्च किया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा H D F C bank. तो ये दोनों जो आप देख सकते हैं, एक प्रोग्राम है स्मार्ट हब और एक है एप्लीकेशन ऑटो फर्स्ट, इन दोनों को H D F C bank ने शुरू किया है। अब इसमें क्या होगा देखिए, सबसे पहले बात करते हैं जो स्मार्ट हब व्यापार प्रोग्राम है ये मर्चेंट्स के लिए शुरू किया गया है। इसमें आपको कई सारे पेमेंट प्लेटफॉर्म्स मिलेंगे जैसे U P I, Q R code, tap pay, S M S based payments. H D F C bank ने जो एप्लीकेशन लॉन्च करी है ऑटो फर्स्ट, ये देखिए फुल्ली ऑटोमेटेड ऑटो लोन्स के लिए है। तो ये दोनों शुरू किया है H D F C bank ने, जिसकी शुरुआत हुई 1994 में और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। तो ये हमें ध्यान रखना है। अगला हमारा क्वेश्चन है, who has been appointed as a managing director and chief executive officer of Tata Consultancy Services. तो देखिए फ्रेंड, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा राजेश गोपीनाथन। तो ध्यान रखिएगा इनका नाम। अब बात करते हैं इनके बारे में, तो देखिए ये अगले पाँच सालों के लिए अपॉइंट किए गए हैं। राजेश गोपीनाथन ये सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर रहे हैं कंपनी के सिंस 2017 से। यही ध्यान रखेंगे एन गणपति जो सुब्रमण्यम है, इनको कंपनी ने रीअपॉइंट किया है as a chief operating officer और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के पद पर। तो इनका नाम भी current affairs से ही ध्यान रखिएगा। चलिए कुछ और रिवाइज कर लेते हैं। तो जैसे अभी हाल ही में विकास कुमार ये दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किए गए। इसके अलावा देखिए ये वाला इंपॉर्टेंट नाम है डॉक्टर एस राजू, ये डायरेक्टर जनरल बने जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के। नेक्स्ट नेम है विश्वास पटेल, ये पेमेंट्स काउंसिल ऑफ इंडिया के एज अ चेयरमैन के लिए दोबारा से इलेक्ट हुए हैं। एंड शशि सिन्हा ये broadcast audience research council India के चेयरमैन पद के लिए अपॉइंट किए गए हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए ग्रैमी अवार्ड्स की बात कर लेते हैं, क्योंकि ग्रैमी अवार्ड्स की अनाउंसमेंट हो गई है विनर्स की, तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनेगा। जैसे अभी हमने रिसेंटली कौन सा अवार्ड पढ़ा था, ऑस्कर पढ़ा था। तो जितने भी ये फेमस अवार्ड्स होते हैं ना, एक ना एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में ज़रूर बनेगा यहाँ से, तो इसको कवर करके ज़रूर जाएं। तो इस बार ये ग्रैमी अवार्ड का कौन सा एडिशन हुआ, सिक्सटी फोर्थ एडिशन हुआ। पहली बार ये M G M grand garden arena में हुआ, जिसको होस्ट किया ट्रेवर नोआ ने। इसमें सबसे ज़्यादा देखिए जो नॉमिनेशंस हुए थे ना, वो किसे रिसीव हुए थे, जॉन बे, बेट, बेटिस्टी को, और इन्हें सबसे ज़्यादा अवार्ड्स भी रिसीव हुए हैं। टोटल इन्हें पांच अवार्ड जो है वो रिसीव हुए हैं। तो ये तो हो गई हमारी बेसिक बात जो हमें ध्यान रखनी है। अब विनर्स की बात करते हैं एक एक करके। देखिए यहाँ पे आपको डायरेक्ट ही क्वेश्चन बनेगा, मैंने क्वेश्चन वाइज तो नहीं रखा है क्योंकि मैंने आपको सारे यहाँ पे करा दिए मोस्ट इंपॉर्टेंट। जैसे पूछा जाएगा कि एल्बम ऑफ द ईयर ये किसे मिला है ग्रैमी अवार्ड्स में? तो आपका आंसर होगा वी आर एल्बम का नाम है, जो कि किसकी है? जॉन बेटिस्टी की है। इसके बाद देखिए रिकॉर्ड ऑफ द ईयर, ये किसे गया है? लीव द डोर ओपन, जो कि है किसके द्वारा है? ब्रूनो मार्स और एंडरसन पार्क। नेक्स्ट देखिए best new artist Olivia Rodrigo. Best rap album जिसका नाम है call me if you get lost, जो कि टाइलर द क्रिएटर के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। Best R and B album winner की रही हियरसॉक्स टेल्स। रैप सॉन्ग ये कौन से किसको मिला है? जेल को मिला है, ये सॉन्ग का टाइटल है। बेस्ट कंट्री एल्बम ये दिया गया है स्टार्टिंग ओवर, ये क्रिस स्टेपल्टन की है। सॉन्ग ऑफ द ईयर ये दिया गया है, ये मिला है लीव द डोर ओपन को। इसके बाद देखिए best rock album medicine at midnight. Best rock song, ये सॉन्ग है वो एल्बम था, तो सॉन्ग में किसे मिला है? वेटिंग ऑन अ वॉर, जो कि किसका है? फू फाइटर्स का है। और एल्बम में भी देख सकते हैं फू फाइटर्स की ही एल्बम है। तो ये आपको विनर्स आपको डायरेक्टली ध्यान रखने हैं इसी तरीके से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who won the 2022 Miami Open tennis tournament? हाल ही में देखिए जो मियामी ओपन टेनिस टूर्नामेंट हुआ ये किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा ईगा स्वेटिक। ईगा स्वेटिक जो है ये पॉलिश टेनिस प्लेयर हैं जिनके द्वारा इस टूर्नामेंट को जीता गया है। इन्होंने इसमें जापान की नेओमी ओसाका को डिफीट किया। स्वेटिक के लिए ये उनका चौथा डब्ल्यू टी ए थाउजेंड टाइटल है उनके करियर का, और कुल मिलाकर उनका सिंगल में ये सिक्स्थ टाइटल है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इसी में आप देख सकते हैं कि इस विक्ट्री के बाद में, इस विक्ट्री के साथ जो स्वेटिक है वो वुमेन्स की रैंकिंग में कौन से स्पॉट पर आ गई है? नंबर वन स्पॉट पे आ गई हैं। तो आपको डायरेक्टली ध्यान रखना है कि ये जीता किसने है। अगला क्वेश्चन है which team won the ICC women's cricket world cup 2022? आप सभी को पता है कि अभी हाल ही में ICC women's cricket world cup हुआ, इसमें कौन सी टीम जीती है? तो आपका आंसर हो जाएगा इसमें जीती है ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया का, ऑस्ट्रेलिया ने जो है इस बार का जो है वुमेन्स सिंगल का ये जो टाइटल है वो अपने नाम किया है। इसमें ऑस्ट्रेलिया ने किसे डिफीट किया, क्वेश्चन ये भी पूछ सकते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया ने इसमें इंग्लैंड को 71 रन से हराया फाइनल में और अपना सेवेंथ वुमेन वर्ल्ड कप जो है वो रिसीव किया, यानी ये इनका सातवां टाइटल है। और जो फाइनल मैच हुआ था वो Hagley Oval Christchurch stadium New Zealand में खेला गया था। तो ये आपको ध्यान रखना है, इस बार का जो वेन्यू रहा ना वुमेन्स वर्ल्ड कप का वो था न्यूजीलैंड। इसमें देखिए जो ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर है एलाइसा हीली, इन्होंने लास्ट मैच में 170 रन्स बनाए थे, जो कि हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोर रहा है किसी भी क्रिकेटर का, चाहे मेल फीमेल में अगर हम बात करें तो वर्ल्ड कप के फाइनल में किसी क्रिकेटर का इतना ज़्यादा हाईएस्ट स्कोर अभी तक नहीं रहा है। तो आप इनका नाम ध्यान रखिएगा। पूरे टूर्नामेंट में जो इन्होंने रन स्कोर करे हैं वो है 509 रन्स इन्होंने पूरे टूर्नामेंट में स्कोर किए, इसलिए इनको प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का जो टाइटल है वो दिया गया। यहीं देखिए इंग्लैंड की जो सोफी एक्लेस्टन है was the leading wicket taker, सबसे ज़्यादा विकेट जो है वो पूरे टूर्नामेंट में इन्होंने लिए। इस बार ये इसका कौन सा एडिशन हुआ है तो ये भी हमें ध्यान रखना है। ये इसका है ट्वेल्थ एडिशन, जो कि कहाँ पे हुआ है, न्यूजीलैंड में हुआ है, ठीक है। और विजेता टीम कौन सी रही, ऑस्ट्रेलिया। तो ये कुछ बेसिक से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि हमें ध्यान रखने हैं। चलिए फ्रेंड्स अब रिविज़न कर लेते हैं तो फटाफट से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Sergey Lavrov met with External Affair Minister S Jaishankar at Hyderabad House in New Delhi. जो सर्गी लेवरोव हैं ये कौन से देश के फॉरेन मिनिस्टर हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे Russia is the right answer. इसके बाद देखिए President Ramnath Kovind was accorded a ceremonial guard of honour. कौन से देश के विजिट के दौरान इन्हें ये सम्मान सम्मानित इनको सम्मानित किया गया? तो आपका आंसर हो जाएगा तुर्कमेनिस्तान। इसके बाद देखिए रिसेंटली इंडिया कौन से देश के बीच में साइन हुआ है इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड एक ट्रेड एग्रीमेंट? सही आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन है who launch the logo jersey mascot and anthem of Khelo India University Games 2021। तो मैंने आपको अभी बताया रिवीजन में देखिए टीसी गहलोत यानी थावरचंद गहलोत और अनुराग सिंह ठाकुर, इन दोनों के द्वारा ही लॉन्च किया गया है। तो आपका आंसर होगा डी। इसके बाद देखिए who introduced the Indian Antarctic bill 2022 in Lok Sabha. ये बिल लोकसभा में किसने पेश किया? जितेंद्र सिंह ने। इसके बाद देखिए विच ऑर्गेनाइजेशन जिन्होंने एक आइडियाथन लॉन्च किया है जिसका नाम है मंथन, इसका उद्देश्य है सिक्योरिटी मार्केट में इनोवेशन को प्रमोट करना और ये लॉन्च किया है सेबी के द्वारा। इसके बाद है according to the El Dorado weather website which city was the third hottest city in the world. तो इस सिटी का नाम है चंद्रपुर। पहले नंबर पे तो है वो माली की कायस सिटी है जहाँ पे सबसे ज़्यादा टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया। Which state set up Nandini Ksheera Samruddhi cooperative bank. तो इसकी स्थापना किस राज्य ने की है? तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे कर्नाटका। नेक्स्ट क्वेश्चन है which bank has been adjudged the best performing bank in SHG linkage by the National Rural Livelihood Mission. तो इसके तहत कौन से बैंक को बेस्ट परफॉर्मिंग बैंक का जो टाइटल है वो मिला है? तो आपका आंसर रहेगा H D F C bank. अगला question, who assume the appointment of commandant National Defence Academy. सही आंसर हो जाएगा अजय कोचर। इसके बाद देखिए जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में डायरेक्टर जनरल कौन बने? तो अभी हमने इसको भी रिवाइज किया था, तो आपको याद होगा डॉक्टर एस राजू। नेक्स्ट है नेवल स्टाफ के डेप्यूटी चीफ के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? The right answer is Sanjay Mahindru is the correct answer.
फार्म इजी ने अपने लेटेस्ट कैंपेन के लिए किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो राइट आंसर हो जाएगा आमिर खान। इसके बाद है who has become the highest wicket taker. तो आईपीएल में अभी तक के हाईएस्ट विकेट टेकर कौन है? तो आपका राइट आंसर होगा ड्वेन ब्रावो। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सभी क्वेश्चंस। कल आप लोगों से मैंने पहला क्वेश्चन ये पूछा था कि नए चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र कौन बने इंडिया के, तो आपका आंसर बिल्कुल सही है वी अनंत नागेश्वरन। सेकंड क्वेश्चन था कि पहले national maritime security coordinator India के कौन बने? The answer is G Ashok Kumar. तो आप सभी ने बिल्कुल सही आंसर करे हैं। थैंक यू सो मच. आप लोग कमेंट करते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। आज के हमारे कमेंट है प्रदीप दास, सुरिंदर कौर एंड अभिषेक सिंह। तो इसी तरीके से चलिए आज के क्वेश्चंस के बारे में देखते हैं। When was the first women cricket world cup played? भाई अभी हमने वर्ल्ड कप की बात करी, चलिए इस बार का हमें पता चल गया ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। अब आपको बताना है कि पहला वर्ल्ड कप कब खेला गया था और उस पहले वर्ल्ड कप को कौन सी टीम ने जीता, ये भी मुझे साथ ही में ज़रूर बताइएगा। सेकंड क्वेश्चन है कि तेजस प्रोग्राम को लॉन्च किसने किया? तेजस की फुल फॉर्म है training for Emirates job and skills. तो फ्रेंड ये दो क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। मैं आशा करती हूँ कि आज वीडियो के जितने भी क्वेश्चंस थे आपको अच्छे से क्लियरली समझ आए होंगे। आप लोग ऐसे ही पढ़ते रहें, क्योंकि देखिए जब आप मेहनत करेंगे तो कोई भी आपको पीछे नहीं छोड़ सकता। तो आपको सिर्फ क्या करना है, आपको सिर्फ आगे बढ़ना है, आपको क्विट नहीं करना है, चाहे कितनी भी प्रॉब्लम्स क्यों ना आए, कितना भी आपको सफ़र क्यों ना करना पड़े, आपको सिर्फ आगे बढ़ते रहना है। क्योंकि जब आप अपनी मंजिल पे आगे बढ़ते जाएंगे तो आप सक्सेस जो, जो आपने सोचा होगा ना अपनी लाइफ के लिए, उसे आप ज़रूर अचीव करेंगे। चलिए मिलेंगे, मिलेंगे आप लोगों से कल की वीडियो में। Thank you so much for watching this video.